नमस्कार दोस्तों, फाइनली Samsung Exynos बाईस सौ सीरीज प्रोसेसर रियली दोस्तों बहुत ज्यादा पावरफुल होने वाला है, क्योंकि कहीं ना कहीं टक्कर जो देने वाला है क्वालकॉम के स्नैपड्रैगन एट जनरेशन वन वाले प्रोसेसर को और मीडियाटेक के डायमेंसिटी नौ हज़ार प्रोसेसर सीरीज को टक्कर देने के लिए बिल्कुल रेडी है। क्या खासियत है Samsung के इस प्रोसेसर में, क्योंकि ये दो प्रोसेसर आते हैं मार्केट में जो कि जनरली आपको अब जो दो हज़ार बाईस के प्रीमियम सेट मोबाइल फोन दिख रहे हैं वहां पे आपको स्नैपड्रैगन तो दिखाई दे गया है, स्नैपड्रैगन एट जनरेशन वन प्रोसेसर, लेकिन दोस्तों एक्सिनोस किस आपको मोबाइल में देखने के लिए मिल जाएगा दो हज़ार बाईस में। सबसे पहले बात करें किस मोबाइल के साथ आने वाला है, तो Samsung Galaxy S twenty two के साथ ये लॉन्च होगा। और दोस्तों इसमें खासियत ये है कि ये ऑल वर्ल्ड सेम प्रोसेसर नहीं होगा, अलग अलग कंट्रियों में डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेसर यूज किए जाएंगे। कहीं कहीं आपको मीडियाटेक का भी प्रोसेसर देखने के लिए मिलेगा डायमेंसिटी नौ हज़ार सीरीज का, और कहीं आपको ये क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन एट जो जनरेशन वन प्रोसेसर भी देखने के लिए मिल सकता है। और बहुत ज्यादा कंट्रियों में Samsung खुद अपना प्रोसेसर इंट्रोड्यूस कर रहा है Exynos बाईस सौ सीरीज। इसमें आपको स्पेशली क्या मिलता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे बात करूँ थिकनेस ऑफ प्रोसेसर तो फोर एन एम रखी गई है, और इन तीनों प्रोसेसरों की मतलब चार नैनोमीटर इनकी थिकनेस है, जो कि बहुत ही ज्यादा पतली होती है दोस्तों, मतलब बाल बराबर प्रोसेसर है। और इसमें ई यू वी टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है, जिसमें दोस्तों थिकनेस होने के बाद भी इतना हीटअप नहीं होता और जो प्रोसेसिंग यूनिट है वो बहुत ज्यादा मायने रखती है, उसे बिल्कुल डाउन होने नहीं देता किसी चीज में। और दोस्तों बात करें इसमें कस्टम डिजाइन जी पी यू रखा गया है जो कि एक्स क्लिप्स का जी पी यू है। That means ये है कि यहाँ पे बहुत ज्यादा कंपनियां ये एंड्रॉइड का यूज करती हैं या डिफरेंट डिफरेंट कंपनी का यूज करती है, लेकिन फर्स्ट टाइम आपको Samsung के प्रोसेसर में जो जी पी यू देखने के लिए मिलेगा वो एक्सक्लिप्स का देखने के लिए मिलेगा। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट ठीक है वो है कि इसमें आपको first kind of the hybrid graphics processor दिखेगा। हाइब्रिड ग्राफिक्स प्रोसेसर को क्यों कहा जा रहा है इसमें स्पेशली दोस्तों, इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि तब आप गेम खेलते हैं या आप कोई मूवी देख रहे हैं तो कलर डेटनिंग में बहुत ज्यादा इस पर फोकस किया गया है इस प्रोसेसर में। That means ये है कि आने वाले टाइम में कैमरा सेटअप और डिस्प्ले को बहुत ज्यादा तवज्जो मिलने वाली है, क्योंकि अभी के प्रोसेसर ये दिखा रहे हैं हमें कि आने वाले टाइम में मोबाइल में क्या देखने के लिए मिलने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे बात करूँ Samsung के इस प्रोसेसर में तो जो डिस्प्ले की रेज होती है या डिस्प्ले रे होती है, तो आप किस ए, मतलब स्टैंड पे खेल रहे हैं, कब डिस्प्ले को आप किस एंगल पे गेम खेल रहे हैं, तो उस चीज का भी प्रोसेसर ध्यान रखेगा। और आपको मतलब जैसे कि आप साइड स्लॉट कर रहे हैं और गेम में मूवमेंट बहुत रहता है दोस्तों मोबाइल का। आप ये मतलब बात करूं मैं सामने टीवी या किसी कंसोल में गेम खेल रहे हैं तो टीवी की पोजीशन सेम रहती है, तब भी आप थोड़ा बहुत हिलते रहते हैं, तो इतना चलता है मैनेजर। लेकिन तब मोबाइल की बात आती है दोस्तों, स्क्रीन हर पल हर सेकंड बदलती है, तो वो मूवमेंट समझेगा और उस मूवमेंट के हिसाब से आपकी जो ग्राफिक्स है और जो उसके कलर है उस हिसाब से वो बदलाव करता रहेगा। तो एक बहुत अच्छा नया टेक्नोलॉजी फेस देखने के लिए मिलने वाला आपको इस प्रोसेसर में स्पेशली। और दोस्तों बात करें क्या क्या सपोर्टेबल है, क्योंकि यही मेन चीज है, बाकी मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं गया।
जो आम लोग समझ सकें उसी चीज को मैं ज्यादा वीडियो में लेके आता हूं। तो दोस्तों बात करूं मैं इसमें क्या क्या सपोर्ट करेगा सिस्टम, मतलब इस प्रोसेसर में आपको दो सौ मेगापिक्सल का जो अभी रिसेंटली Samsung ने लॉन्च करा और अभी तक कोई ऐसा प्रोसेसर नहीं था, फिर कहीं ना कहीं डायमेंसिटी मीडियाटेक के डायमेंसिटी नौ हज़ार सीरीज में मिला कि दो सौ मेगापिक्सल तक का लेंस सपोर्ट कर लेगा, लेकिन स्नैपड्रैगन में ये नहीं है एट वाले प्रोसेसर में। तो यहाँ पे आपको Samsung के Exynos बाईस सौ सीरीज में दो सौ मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सपोर्ट कर सकता है। और दोस्तों फोर एट के वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है। That means ये है कि यहाँ पे टू के मतलब दो सौ मेगापिक्सल का कैमरा मतलब सेंसर देखने के लिए मिलता है कैमरे का, तो यहाँ पे हम एट के रिकॉर्डिंग के लिए बिल्कुल रेडी है मोबाइल में। और यहाँ पे आपको फोर के डिस्प्ले, जो कि हम डायरेक्टली बात करें फोर के डिस्प्ले पे जो जनरली इसका स्क्रीन फ्रेश रेट होने वाला है वो वन ट्वेंटी हर्ट्ज होने वाला है, क्योंकि दोस्तों अभी तक मैक्सिमम ही एक सौ चालीस एक सौ चौवालीस तक ही मैक्सिमम स्क्रीन फ्रेश रेट पहुंचा है ज्यादा कम मोबाइलों में, लेकिन कुछ कस्टम डिजाइन में या ग्राफिक्स एक्स्ट्रा मतलब एडिशनल डाल दिए जाते हैं तो वहां पे एक सौ साठ एक सौ अस्सी तक भी पहुंचा दिया है। लेकिन बात करें प्रोसेसर के ऊपर डिपेंड कर रहे हैं तो हम क्वाल मतलब क्वाड एच डी विथ एक सौ चालीस स्क्रीन फ्रेश रेट पे जा सकते हैं, लेकिन अभी तक हम बात करें तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज मतलब मोर देन सफिशिएंट है, क्योंकि यहाँ पे अब ग्राफिक्स का काम चालू कर दिया है, ना कि बात करो स्क्रीन फ्रेश रेट का। स्क्रीन फ्रेश रेट एक सौ बीस बहुत होता है, लेकिन ग्राफिक्स आपको मूवमेंट के साथ चेंज हो रहे हैं और आप जिस एंगल पे देखना चाह रहे हो उस एंगल पे आपको प्रॉपर कलर दिखाई दे रहे हैं मोबाइल पर। तो that means आप ये समझिए कि ग्राफिक्स फिर वहां पे आपका स्क्रीन फ्रेश रेट का वन ट्वेंटी हर्ट्ज से ज्यादा का काम भी नहीं है, तो इसलिए एक सौ चौवालीस रखा है क्वाड एच डी के साथ। लेकिन आप फोर के चलाते हैं तो आपको one twenty hertz four K display पे आपको one twenty hertz screen refresh rate देखने के लिए मिल जाएगा। और इसमें जो रैम यूज की गई है तो L P D D R five RAM use की गई है, जो कि दोस्तों कहीं ना कहीं फिर रैम आती है तो अब कहीं ना कहीं वर्चुअल रैम का भी कॉन्सेप्ट आने लग गया है ज्यादातर मोबाइलों को, तो इस प्रोसेसर में वो चीज का भी ध्यान रखा गया है। U F S three point one storage दिया गया है। That means ये है कि आप वर्चुअल रैम को भी पाँच से छह दस बारह जी बी तक आराम से एक्सटेंड कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे मैं बात करूँ स्टोरेज की तो आपको two fifty six one twenty eight G B, क्योंकि प्रीमियम सेट मोबाइल फोन में आने वाला ये प्रोसेसर, तो बहुत कुछ आपको नया देखने के लिए मिलेगा। और स्पेशली फाइव जी कनेक्टिविटी है, क्योंकि आजकल फाइव जी के ऊपर ही ज्यादातर फोकस रखा जा रहा है। Samsung का जो प्रीवियस प्रोसेसर थे तो उसमें फाइव जी तो मिलता था लेकिन एक खूबियों के साथ नहीं मिलता, लेकिन इसमें आपको फाइव जी मॉडम मिलता है, प्लस सब सिक्स जी गीगा हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी मिलती है। That means ये है कि आप वाईफाई सिक्स में इसी प्रोसेसर पे डायरेक्टली कनेक्ट कर पाएंगे, जो भी जिस मोबाइल में भी ये यूज होगा, क्योंकि बैंड दिए गए हैं। बात करें कब लॉन्च होने वाला है ये, तो दोस्तों एक्सपेक्टेशन जो लगाई जा रही है आठ फरवरी लगाई जा रही है कि आठ फरवरी में फाइनल ये आपको ग्लोबली लॉन्च कर देंगे Samsung. लेकिन दोस्तों जो मास प्रोडक्शन में है तो इसलिए हम एक्सपेक्टेशन को बिल्कुल क्लियर मान सकते हैं। जो रैंडम्स आई है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग आई है। और दोस्तों क्योंकि ये मोबाइल मतलब प्रोसेसर आता है Samsung का, तो mobile Samsung Galaxy S twenty two में बहुत कुछ नया चेंज देखने के लिए मिलेगा आपको। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो आपके साथ शेयर जरूर करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।